Hello everyone, very good evening. आज शाम से मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आज तारीख है 25 जनवरी। तो मैंने सोचा था कि दोपहर से स्टार्ट कर दूंगी। आज हम लोगों को मार्केट भी जाना था, कुछ लाना भी था, शॉपिंग करनी थी, लेकिन हम लोग नहीं जा पाए। पहली बार जाने वाले थे जब ये आ जाते ट्रेनिंग करके तब, तो ट्रेनिंग करके ये आ गए थे करीबन डेढ़ बजे, डेढ़ से दो के बीच में ही आ गए थे। और फिर दो बजे आ जाती है Aadya की मैम, तो हम लोगों ने डिसाइड किया था दो के बाद मैडम से ट्यूशन पढ़ने के बाद तीन बजे हम लोग जाएंगे। और जैसे ही जैसे तीन बजे तब तक दक्ष को नींद आने लगी तो वो सो गया। तो उसको सुलाने के, वो सो गया, उसको सो जाने के चक्कर में फिर हम लोग बहुत ज़्यादा लेट हो रहा था, तो फिर हम लोग आज नहीं गए। तो हम सोच रहे हैं कल जाएंगे, ये स्कूल होकर आएंगे, झंडा झंडारोहण कराएंगे, उसके बाद हम लोग मार्केट जाएंगे। कल है छब्बीस जनवरी, तो आप सभी को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। सो कल है गणतंत्र दिवस, तो मैंने सोचा कि आज ब्लॉग स्टार्ट करूँ या ना करूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा देर हो गई है। फिर मैंने सोचा चलो क्यों ना ब्लॉग बनाते हैं और नाइट रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, इवनिंग टू नाइट रूटीन। तो फिलहाल अभी साढ़े छः बज रहे हैं और मेरे घर की हालत आप देख सकते हो। हम लोगों ने चाय पी ली है, ये ब्लैंकेट ओढ़ के हमने तक तो सुलाया था, थोड़ी देर हम भी लेट गए थे बच्चों के साथ में। Aadya भी थोड़ा सा आगे जी ट्यूशन पढ़ने के बाद थोड़ा सा लेट ही रही थी, हम लोग साथ में सोई नहीं थी। मैंने आज सुबह कपड़े तय किए थे मेरे नए वाले, वो उधर साइड में रखे हैं जो कि मुझे प्रेस करने हैं, और ये कप प्लेट सब हटाने हैं। और रूम की हालत बहुत ख़राब है, और दक्ष अपनी गाड़ी भी बाहर से लेके आ गया है, अंदर ही सब बाहर करनी है। सो पूरा रूम फैला पड़ा है, झाड़ू लगानी है। रूम के साथ साथ किचन भी पूरा फैला पड़ा हुआ है, क्योंकि चाय बनाई थी वहाँ पे जो सामान जहाँ रखा था वैसे ही पड़ा हुआ है, तो वो सब क्लीन करेंगे। तो चलिए काम में लग जाते हैं और आज के evening to night routine share करती हूँ आप लोगों के साथ में। सो बने रहिएगा वीडियो में, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। तो चलिए लगते हैं काम पे।
दोस्तों बस मैं लग गई हूँ अपने काम में। ये मेरे शाम का रूटीन है, आप देख सकते हो। चाय नाश्ता हमारा हो गया है, चिप्स कुरकुरे जो भी खाए गए हैं उसके पैकेट सारे बच्चों ने हर जगह फैला रखे हैं। कुछ पैकेट तो दूसरे दिन मुझे मिलते हैं, जब बेड के नीचे झाड़ू जहाँ तक पहुँच जाती वहीं तक पहुँच के मिल जाते हैं। जब इधर उधर से उड़ के निकलते हैं तब वो बाद में मुझे मिलते हैं। तो ऐसा ही होता है बच्चों वाले घरों में। और ब्लैंकेट ये दोपहर में ओढ़ के सोना ही होता है, चाहे बच्चा सो जाए तब, या फिर बच्चा सो गया तो उसको देखकर मम्मी पापा को भी आलस आने लगता है, तो हम लोग भी लेट जाते हैं, चाहे सोए भले ना। तो ये ब्लैंकेट वगैरह उठाकर रखना होता है। और सर्दियों में जब मर्जी जहाँ मर्जी आए वहाँ कपड़े रख दिए जाते हैं, क्योंकि कपड़े ही इतने ज़्यादा होते हैं कि जगह ऐसा लगता है कि हर जगह पे कपड़े ही टंगे हों, चाहे दरवाज़ा हो या दरवाज़ा के पीछे हो या बेड हो या कोई भी अलमारी हो। आजकल तो मेरी अलमारी भी बहुत ही बहुत ही बुरी तरीके से ख़राब पड़ी हुई है, जिनको सही से ऑर्गेनाइज करना है। सारे कपड़े एक निकाले चार गिराए वाले हिसाब हो गया है। अब उनको भी ठीक करना पड़ेगा, लेकिन उनको भी ठीक करने के लिए इत्मीनान से बैठ के साफ़ करना पड़ेगा, और उसके लिए हमको सर्दी थोड़ी कम लगे तब जाके काम हो। और एक बात और, अगर सर्दी लगती रह, सर्दी सर्दी सोच सोचते रहो ना तो फिर काम नहीं हो पाते हैं। अगर आप काम करने लगो ना तो फिर सर्दी भी कम लगती है। तो मैं अभी ये ब्लैंकेट है जो बिछा हुआ है इसको झाड़ के यही बिछा दूँगी। थोड़ा सा ये हमको गंदा लग रहा है तो कल इसको वॉश करूँगी और कल एक नया ब्लैंकेट भी खरीद के लाऊँगी, क्योंकि मेरे पास सिर्फ एक ही ब्लैंकेट है। मैं क्या करती हूँ कि ये वाला ब्लैंकेट धुलने के लिए डाल देती हूँ, अच्छी धूप निकलती है तो शाम तक सूख जाता है, तो फिर शाम को मैं बिछा देती हूँ, तब तक बेडशीट को बिछा लेती हूँ। लेकिन गर्म सर्दियों में गर्म ब्लैंकेट बिछा लो या गर्म बेडशीट बिछा लो ना, उससे बहुत राहत मिलती है। अब तो बस इतना ही कहना है भगवान जी से कि अब बस बहुत हो गया, बर्दाश्त से बाहर हो गया। जब से मैं इंदौर से आई हूँ तब से घर समेटते समेटते मैं थक गई हूँ, अब बर्दाश्त नहीं होता है। अब बस ये सर्दी ना कम हो जाए थोड़ी सी, अब बारिश वगैरह तो बंद ही हो जाए ऑलमोस्ट, क्योंकि हर एक दिन छोड़ बारिश हो रही है यहाँ पर, जिससे बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। ना बच्चे घर से बाहर निकल पा रहे हैं, ना छत पे घूम पा रहे हैं, ना धूप ले पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। और ये भी घर पे वर्क फ्रॉम होम पर है तो वो भी अपना घर का घर पे ही काम सारे निपटा रहे हैं। लेकिन कितने दिन, दो चार दिन की साथ वर्क फ्रॉम होम है, उसके बाद फिर स्कूल तो जाना ही है। बच्चे स्कूल में आए ना आए, टीचर्स को जाना बहुत ज़रूरी है, तो टीचर तो जाएंगे ही। फिलहाल तो इनकी इलेक्शन की ट्रेनिंग चल रही है, फिर इलेक्शन में ड्यूटी लगेगी तब तो इनको जाना ही होगा आ, दो दिन के लिए, तो वो भी है। पहले मैं पुराने वाले घर में रहती थी रहती थी तब मैं जब जब ये जाते थे इलेक्शन की ड्यूटी में तब मुझे बहुत चिंता होती थी। तब मैं किसी को बुलाती थी मायके से या फिर ससुराल से, ससुराल से देवर को बुला लूँगी, मायके से भाई को बुला लूँगी। तो ये रहता है कि एक घर में लड़का हो, हो जाता है साथ में, तो रात ना आसान रहती है काटना, नहीं तो फिर थोड़ी सी चिंता रहती थी क्योंकि वो घर बिल्कुल अकेला था। अब यहाँ पर क्या है, कोई टेंशन ही नहीं है। हर एक फ्लोर पे, मतलब नीचे बीच वाले फ्लोर में और सबसे नीचे अंकल आंटी और भी लोग, बहुत सारे लोग हैं, तो बिल्कुल चिंता की बात नहीं है। तो इस बात का बहुत सुकून है मुझे। तो बस यही है कि थोड़ी सर्दी अब कम हो जाए है और कुछ नहीं। आप देख सकते हो कितना सामान निकल रहा है, कूड़ा। और ये झाड़ू ना दो से तीन बार लगती ही रहती है, बीच बीच में Aadya भी लगाती रहती है, जब मौका मिल जाता है तो हस्बैंड जी भी एक दो बार फेर देते हैं झाड़ू। और ये नीचे जो झोला दिख रहा है ना आपको रखा हुआ, पता नहीं इसका नंबर कब आएगा। थोड़ी सर्दी कम हो भगवान की कृपा से तो ये सारे प्रेस भी हो जाएं, क्योंकि मेरी आदत नहीं है बाहर प्रेस डालने प्रेस करने के डालने के लिए, क्योंकि मुझे मेरे कपड़े अपने हाथ से प्रेस किए हुए अच्छे लगते हैं। मैं हस्बैंड के भी सारे कपड़े प्रेस करती हूँ। कभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और नहीं टाइम है और इनको जाना है कहीं पर, तो ही मैं इन सारे कपड़े में मतलब कुछ कपड़े दे देती हूँ प्रेस करने के लिए। अदरवाइज जैसे ही इनको जाना भी है तब भी मैं काम छोड़ के प्रेस लगाकर एक जोड़ी कपड़े इनके प्रेस कर ही देती हूँ। आज देखो मैंने सिर्फ और सिर्फ डेली वाले अंडरगारमेंट्स वगैरह ही धुले थे और ये टॉवेल वगैरह है जो कि नहा के पोंछने के बाद थोड़ी गीली हो जाती है, इनको सुखाया है। आज मैंने कोई कपड़े नहीं धुले और वॉशिंग मशीन में बहुत कपड़े रखे हैं धुलने के लिए, तो मैं कल लगाऊंगी तो ब्लैंकेट भी धुल दूंगी साथ ही साथ। मैंने यहाँ से टेबल चेयर हटा दी है तो थोड़ा सा यहाँ पे जगह दिखने लगी, स्पेस दिखने लगा है, तो अच्छा भी लग रहा है। अब मैं आ गई हूँ किचन में। जैसा कि मैंने बताया किचन भी बहुत ही मैसी पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो धुलने वाले बर्तन अलग डले हुए हैं और जो धुल चुके थे तो सुबह के टाइम पे उनको स्टैंड में भी लगा दे रही हूँ। साथ ही साथ मैंने ना काली वाली जो उड़द की दाल होती है ना वो भिगोने के लिए सुबह डाल दी थी। एक्चुअली क्या है, मैं माँ की दाल बनाने वाली थी और माँ की दाल बनाने के लिए चाहिए राजमा भी। अब जब मैंने डाल दी तो मैंने देखा घर में राजमा तो है ही नहीं और बहुत टाइम से राजमा बना भी नहीं है। सो मैंने सोचा अब क्या करें, अब तो नहीं आ पाएगा, तो सुबह मैंने डाल दिया था। सुबह ये वहाँ चले गए थे ट्रेनिंग में, जिसकी वजह से मैं इनको फ़ोन करके कह भी नहीं सकती थी क्योंकि ट्रेनिंग तो गाँव के एरिए में लगी थी। तो यहाँ पे मैंने वही दाल ही डाल दी, मैंने सोचा आज ना काली उड़द की दाल ही बनाते, कैसे भी बने, तरीका वही रहेगा, मतलब जैसे दाल मखनी बनाते हैं, लेकिन थोड़ा सा उसमें चेंजेस रहेंगे। टेस्ट में थोड़ा अंतर था सच बताऊं, और अगर उसमें राजमा भी मिला होता तो और भी टेस्टी लगता। खैर शाम के टाइम पे थोड़ा सा मैं गैस वैस भी क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि कभी चाय टपक जाती है, कभी कुछ गिरता रहता है, जिसकी वजह से मुझे अच्छा नहीं लगता है। घर में किचन में जब भी आओ तो खाना वाना जब बनाने लगो तो ना किचन प्लेटफॉर्म एकदम क्लीन और साफ मिले ना तो फिर काम करने में भी मज़ा आता है। और यहाँ पे मैंने सब साफ़ कर दिया है, क्लीन कर दिया है। तो ये देखिए दाल है, इसको मैंने बीन कर और धुल कर दो से तीन पानी में, उसके बाद साफ पानी में भिगो के रख दिया था। अब मैं एक दो बार और धुल लूँगी, उसके बाद मैं इसमें कुकर में डालकर हल्दी और नमक डाल के उबालने के लिए रख दूंगी। आप चाहें तो केवल केवल नमक डाल के उबालने के लिए रखें, मैंने हल्दी डाल दी थी क्योंकि थोड़ा सा अच्छा लगता है मुझे, लेकिन अगर चाहे तो आप मत डालिएगा। तो इसके लिए अगर मैं दाल मखनी प्रॉपर बनाऊँ तो इसके लिए मक्खन भी होना ज़रूरी है, तो घर में मक्खन भी नहीं है और और मैंने मलाई वाला जो घर का जो मक्खन होता है वो भी नहीं निकाला हुआ है। तो ये सारे काम मेरे ना बहुत सारे पेंडिंग पड़े हैं। सारे ये काम ना सिर्फ और सिर्फ सर्दी और बारिश की वजह से रह जाते हैं। कभी-कभी तो मेरा हेडेक भी होने लगता है बहुत तेज़, क्योंकि सर में बहुत दर्द रह-, रहने लगता है। और आप लोगों ने देखा ही होगा व्लॉग में, कभी-कभी मैं सर में कैप भी लगा के रखती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ठंड लगती है। और मेरे पास ना सॉक्स जो मेरे हैं वो फट गए हैं बिछियों की वजह से, मेरे सॉक्स में ना छेद हो गए हैं, जिसकी वजह से मुझे ना सॉक्स लेने जाना है और मार्केट जाने के लिए बन ही नहीं पा रहा है। तो फाइनली मैंने कल सोचा कल मैं ज़रूर जाऊंगी, चाहे कुछ भी हो जाए। सो मन में बना लिया है। मुझे ऐसा लग रहा था कि सर्दी ख़त्म हो जाएंगी ना तो सर्दियों वाले सॉक्स ना मैं गर्मियों में पहनूंगी। तो वही यही बातें कह कहकर मैं हस्बैंड को चिढ़ाती भी रहती हूँ। सो मैं इनसे बोल रही थी कि तुम एक काम करो, तुम बाज़ार जाओ ना तो मेरे सॉक्स ले ही आओ, कैसे भी ले आओ, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, मैं तो घर में पहन लूँगी। तो ये बोल रहे थे नहीं मैं ले चलूँगा तब चलना, धूप थोड़ी निकले, थोड़ा बारिश कम हो, बच्चे भी थोड़े सर्दी में सर्दी आ जाएंगे, इस वजह से थोड़ा सोचना पड़ता है। बच्चों की वजह से, दो दो बच्चों की वजह से मैं अपने घर के काम, बाहर का काम कैसे निपटाऊं, क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आता है। तो यहाँ पे मैं सारे बर्तन भी साथ साथ में ना धुल के रख दे रही हूँ, क्योंकि अगर अभी मैं धुल के रख दूंगी ना तो फिर रात में ना बर्तन कम निकलेंगे। और हाँ, इस टाइम ना टंकी का पानी थोड़ा सा हल्का सा नॉर्मल सा है, नहीं तो फिर पता है क्या है, धूप जब निकल आती है तो पानी तो ठीक लगता है, शाम के टाइम अगर रात का जब डिनर करने के बाद बर्तन धुलते हैं तो वही पानी बहुत जल्दी टंकी का ठंडा हो जाता है, फिर बर्तन धुलने में ना बहुत दिक्कत होती है। तो वही है, मैं सारे बर्तन ना अभी से धुल के रख ले रही हूँ और जितने थोड़े बहुत होंगे वो थोड़े बहुत मैं ठंडे पानी से धुल लूँगी, काम चल जाएगा। लेकिन फ़िलहाल तो मज़ा आ रहा था मुझे बर्तन धुलने में, क्योंकि पानी ना ठीक ठीक निकल रहा था, ज़्यादा ना ठंडा ना ज़्यादा गर्म, एकदम नॉर्मल सा निकल रहा था, तो मुझे बर्तन धुलने में भी अच्छा लग रहा था।
साथ ही साथ यहाँ पे दक्ष और आध्या को अब मौका मिल गया है ये फ्लावर को छूने का, क्योंकि अब टेबल और कुर्सी यहाँ से हट चुकी है, तो ये मुझे डर लग रहा था कहीं ये तोड़ ना दे। तो और, और मेरे हस्बैंड ने कभी मना ही नहीं करते बच्चों को, बोले बच्चे अभी शरारत नहीं करेंगे तो कब करेंगे, तो करने दो, टूट जाएगा तो मैं फिर लगा दूंगा। लेकिन मुझे कहाँ बर्दाश्त था, मैं जाके ना सारे फ्लावर को थोड़ा ऊपर खोस के आ गई थी। मैं सोचा था कि अब ये लोग ना खूब खेले, लाइट जल रही है उसकी वो देखे, लेकिन इससे मत खेले। मैं आ गई थी फिर किचन में, मैं दाल को फ्राई करने की तैयारी करने लगी। यहाँ पे मैंने प्याज को चॉप कर लिया है और पीस लूँगी मिक्सी में। साथ ही टमाटर, अदरक और हरी मिर्च काट ले रही हूँ, तो इसका भी पेस्ट बना लूँगी। आप चाहें तो बारीक बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। मेरे पास मेरा वो जो चॉपर था जिससे मैं और प्याज को बारीक बारीक रस डोरी खींच के चॉप करती थी ना, वो टूट गया है मेरा, जिसकी वजह से मुझे अब नया लेना पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना मेरा काम नहीं बन रहा है। वो बहुत जल्दी फटाफट काम कर देता, हालांकि हाथों से काम करना चाहिए और कर, करती भी हूँ मैं। प्याज व्याज फ्राई कर फ्राई करने के लिए काटना, बारीक काटना, कैसे किसी भी सब्जी में डालने के लिए, लेकिन कभी-कभी लगता है कि उसका होना बहुत ज़रूरी है, तो मैं उसको मंगाऊंगी बहुत जल्द। इतना महंगा भी नहीं आता है, तो मैं मंगा लूँगी, अभी फ़िलहाल नहीं मंगाऊंगी, महीने के लास्ट नया मंथ स्टार्ट होगा तब मंगाऊंगी, क्योंकि डिपेंड करता है इनकी सैलरी पे। सैलरी ख़त्म हो जाती है, महीना ख़त्म होते हैं तो सैलरी ख़त्म ही हो जाती है, उधारी पे चलने लगता है, सोचो ये हालत हो जाती है। तो यहाँ पे मैं पीस ले रही हूँ। पीसने के बाद अब मैं इसको तड़का दूंगी। दोनों पीस लिए मैंने, प्याज भी, प्याज निकालने के बाद टमाटर भी पीस लिया है। उसके बाद अब मैं तड़का दूंगी। तो बस सरसों का तेल लेंगे नॉर्मली और उसमें हींग जीरा डालकर इनको पेस्ट को डालकर भून लूँगी, पकाऊंगी और उसके बाद जो मसाले हैं वो ऐड करूँगी। साथ ही साथ मलाई है वो निकाल के रख ले रही हूँ, आप लोग देख सकते हो। मलाई जो ये आ, कल वाले दूध की है, जो दूध था कल, तो उसकी मलाई ना अच्छी जम गई थी, तो मैंने उसको निकाल के रख ली है। तो बस अब तड़का लगाने के रह गया है, तो फटाफट तड़का लगाएंगे। और मलाई की जगह आप क्रीम डाल सकते हैं, बट क्रीम क्या होता है कि क्रीम ज़रूरी नहीं है कि सबके घर में क्रीम हो, तो आप सबसे अच्छा ऑप्शन यही है कि मलाई निकाल के डालिएगा। और यहाँ पे मैं फ्राई कर दे रही हूँ। नॉर्मली जब से सब्जी फ्राई की जाती है वैसे ही फ्राई करी, छोले जैसे फ्राई करते हैं। और मैं ना तेज़ पत्ता डालना भूल गई थी, मैंने बाद में तेज़ पत्ता डाला था, पहले ही डालिए तेल में तेज़ पत्ता और उसके बाद भुनिएगा उसको। तो बस इस तरीके से भून लिया है, अच्छा कलर आ जाए तब इसमें आपको दाल डाल डाल दाल ना अच्छे से गला लेनी है, थोड़ा सा चमचे से मैश कर देना है जिससे ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए, तो दाल अच्छी बनेगी। और थोड़ा सा पानी भी डालिए क्वांटिटी बढ़ाकर, क्योंकि मैंने कम पानी डाल के उबाली थी, उससे क्या होता है दाल अच्छी उबल जाती है। बाद में ये कुकर गर्म था, इसमें पानी डालते ही हल्का सा पानी गुनगुना हो गया था, तो मैंने डाल दिया है। और थोड़ा सा और पकाना रहता है, इसको पकाएंगे और जो हमने ये मलाई डाली है वो भी पूरी डाल देंगे, थोड़ी सी मिक्स कर दी थी क्रीम जैसी। अब इसका कलर बिल्कुल ही चेंज हो गया है, तो ऊपर से कसूरी मेथी डाल देंगे। ये कसूरी मेथी ना बहुत ही अच्छी लगती है, इसको डालते ही दाल का या सब्जी का टेस्ट ही एकदम चेंज हो जाता है, सो ज़रूर डालिएगा। ये देखिए दाल बन के तैयार है। अब बस गर्मा गर्म रोटियां सेकेंगे और हमारा डिनर तैयार। और घर के सारे काम निपटाने के बाद फाइनली अब मैं मिलती हूँ आपको सामने आकर, ठीक है।
हाय गाइस, तो मैं अपना सारा काम कर आई हूँ, खाना वगैरह खा लिया है। और ये बच्चे देखो किस तरीके से, एक ये अपनी कॉपी लेके बुक लेके बैठा हुआ है, ये अपनी बुक पढ़ाई कर रहे हैं। दोनों लोगों को नहीं पता है इसमें क्या क्या लिखा हुआ है।
इसमें
दोनों लोग अपनी अपनी बुक्स लेके बैठी हुई हैं।
खेलने गए थे सब लोग।
जो इतने बड़े बड़े अक्षर है, अपने मन की कहानी बना के पढ़ रही है, इसको पता नहीं है इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। दक्ष, दक्ष बता रहा है ये लायन है, कैसे करता है लायन? दक्षु लायन कैसे करता है?
ये अब आया तो फिर मैंने पहले सफ़ाई करी
हाँ पहले आदर सफाई की रूम की।
और झाड़ू पोछा लगा लिया। आई कर रहा।
नहीं नहीं दक्ष काटते नहीं है, दीदी है वो।
देखो और मैंने साफ़ सफ़ाई करके मैं थक गई, मैं स्टूल लेके बैठ गई, थोड़ा सा कॉफ़ी पढ़ लिया तो इसलिए।
अच्छा अच्छा, तुम भी पढ़ रहे हो?
तो जाने
दिखाओ क्या पढ़ रहे हो, क्या पढ़ा तुमने, क्या है ये?
कल का दिन था बढ़िया और कपड़े पहन और
ये हाँ apple, A for apple, B, B for ball.
चलो मैं कल अब कल की हो जाएगी।
Lion, lion कैसे करता है? लायन कैसे करता है? लायन कैसे करता है पहले बताओ। हाँ कैसे? दक्ष बुक पढ़ गई, चलो होगी पढ़ाई।
मेरी भी हो गई।
और ये, ये Aadya ने बनाया है आ, कल के उपलक्ष्य में। कल है छब्बीस जनवरी है ना Aadya, कल के लिए बनाया।
हम्म हाँ।
इसने थोड़ा सा उल्टा कर दिया, ये ऊपर वाला कलर करना चाहिए था, ग्रीन नीचे होता है, ठीक है। नेक्स्ट टाइम सही करना, देखो ये वाला कलर ऊपर होता है और वो वाला नीचे होता है, ठीक है। वैसे अच्छा बनाया तुमने, ठीक है।
क्योंकि मैम को दिखा रहा, मैम अच्छी मैम को दिखा दूँगी, मैम खुश हो जाएगी।
अच्छा ये जितने भी चित्र बनाती है अपनी मैम को जरूर दिखाती है। कल एक दूसरा बनाना जिसमें कलर ठीक से भरना, ठीक है, ओके।
हाँ यहाँ ग्रीन और यहाँ ऑरेंज, यहाँ
ऊपर ऑरेंज नीचे ग्रीन, ठीक है, ओके।
गलती से नहीं
ओ कोई बात नहीं। तो चलिए भाई, इनकी पढ़ाई हो गई है, मेरे काम हो गए हैं, बिस्तर भी ठीक हो गया है, बच्चों ने ठीक किया है, Aadya ने सफाई कर दी है रूम की अच्छी। तो अब ये कंबल वगैरह डालते हैं और लेटते हैं। जैसे ही तक सो जाएगा तो मैंने जो ये अभी व्लॉग बनाया है, जो बन रहा है, इसको एडिट करूँ, करूँगी और कल लाइव करूँगी, है ना। सो कल है गणतंत्र दिवस, आप सभी को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत। और कल ये जाएंगे झंडारोहण करने के लिए, उसके बाद फिर हम लोग जाएंगे मार्केट। और हाँ, पंद्रह अगस्त आता है, जब छब्बीस जनवरी आती है तब मैं यही सोचती हूँ कुछ ऐसा ड्रेस पहनूंगी उस दिन जो तिरंगा जैसा हो, लेकिन ऐसा कुछ लेने के लिए जब भी माइंड में आता है तब तक छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त दोनों पास आ जाते हैं। सो फिर ऑनलाइन शॉपिंग करनी बेकार हो जाती मेरी, क्योंकि वो आने में टाइम लगाएगा, तब तक ये निकल जाएंगे। इस बार सोचा है मैं पहले से ही मंगा के रख लूंगी, अभी से मंगा लूंगी और फिर पंद्रह अगस्त को फिर काम आ जाएगा। तो मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है जिसमें तीनों तीन रंग के तिरंगे के ऐसा दुपट्टा हो या साड़ी हो या सूट हो ऐसा। सो सोच रही हूँ इस बार लेने के लिए, है ना।
और कल क्या पहनूं पता नहीं है। वैसे आप लोग कमेंट करके बता सकते हो कि कल मैं कौन सा ड्रेस पहनूं, है ना? तो चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आपसे मिलेंगे कल एक नए वीडियो के साथ में कल सुबह। Good night, take care, thank you for watching, bye bye.